तो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ कि आप अपने बालों में स्टेटनिंग किस तरीके से करें यह हम पर्मानेंट इस टेटनिंग नहीं कर रहे हैं जो एक दो दिन स्टेटनिंग चलती है वो करेंगे मशीन से जो करते हैं हम लोग तो उसके लिए हम लोग को क्या क बालों में स्टेटनिंग करेंगे ना तो इनके बालों को बिल्कुल भी डेमिज नहीं करेंगी यह हीट और बहुत जादा शाइनर इनकी जो है वो स्टेटनिंग होगी तो इस तरीके से हम लोग जो है बहुत इसली कर सकते हैं सीरम मार्केट में बहुत इसली अबलेबल होत सकते हैं उसके बाद आती है कि हम लोगों को मशीन कौन सी यूज़ करनी चाहिए तो मैं यहां पर आइकॉनिक मशीन यूज़ कर रही हूं और इस तरीके की मशीन अगर आप यूज़ करते हैं तो आपकी जो बालों की स्टेटनिंग है वो बहुत अच्छी चलती है और यह जो अगर आपके साथ में कोई करने वाला है आप साथ आप आप मशीन से निकल वाईए जे इस तरीके से बहुत को शेक्षण लेने है और उसके बाद आप दीरे दीरे जहां नीचे उनको लेकर आएंगे तो एक ही बार में आपके बालों में बहुत अच्छी स्टेटनिंग होती चली जा रही है वैसे उनके बाल ना बहुती सिल्की स्मूद और सोफ्ट होते चल जा रहे हैं बहुत अच्छी एक शाइन आ रही है जो हम लोग आईकोनिक जो मैंने आपको बताया वो तरीका बहुत अच्छा है इन तीनों चीजों की helped से आप बहुत अच्छे से बालों बहुत अच्छी इस्टेतनिंग आपकी होगी और आपका क्लाइम जो है वो बिल्कुल भी शिकायत नहीं करेगा क्योंकि आजकल आप लोगों को पता ही है इस टेटनिंग का बहुत जादा क्रेज है और मेरे चैनल पर आप लोगों को इस टेटनिंग जो मशीन से करते हैं वो भी उसके अलावा पर्मनेंट इस टेटनिंग जैसे के रिवांडिंग, स्मोधनिंग और कैरेटिन वगरा की वीडियो आप लोगों के साथ में शेयर करनी चाहिए आई होप के ये वीडियो भी आपकी काफी हेल्प करेगी देखे इस तरीके से चोटे-चोटे स्क्षन बनाई है बहुत मोटा स्क्षन हम लोगों को कभी भी स्टेटनिंग करते टाइम नहीं लेना चाहिए उससे क्या ह आप भी करेंगे ना तो आपको पहनने की ज़ुरत है ना आपका हाथ जलेगा जिस तरीके से हम लोग कर रहे हैं जिस टेक्निक से उसी टेक्निक से अगर आप करते हैं आप कोम की हल्प से देखिए इस तरीके से ना कौम में बाल फसा कर और मशीन के बीच में रखकर और अच्छे से स्टेट होंगे तो आप बिफोर आफ्टर का जो रिजल्ट है वो आप देख सकते हैं कितना प्यारा इनके बालों में स्टेट निंग हुई आप लोगों को पसंद आई होगी पसंद आई हो तो लाइक सब्सक्राइब और शेयर माई चैनल और जब भी सब्सक्राइब करें तो बेल आइकन को जरूर प्रेस करें तो चलिए मिलते हैं अब आपसे नेक्स्ट वीडियो में बताएगा जरूर वीडियो कैसी लगी